जब इंदरा जी की हत्या हुई थी तो हमारे देश में कुछ दंगे फसाद हुई थे हमें मालुम है कि भारत की जंता को कितना क्रोध आया कितना गुस्सा आया कुछ दिनों के लिए लोगों को लगा के भारत हिल रहा है जब भी कोई बड़ा पेंड गिरता है तो धर्ती थोड़ी हिलती है 19 नौंबर साल 1984 को तत कालीन प्रधान मंत्री और इंद्रा गांधी के बेटे राजीव गांधी ने या बाद बूर्ट कलब के कठा हुए लोगों के खुजूम के सामने कही थी बयानों से जाहिर है कि हम सिख विरोधी दंगे की बात कर रहे हैं आज इसके चर्चा इसलिए क्योंकि इस दंगे के आरोपी कॉंग्रेसी निता सज्जन कुमार को 34 सालों के बाद 73 साल की उम्र में उम्र कैद की सजा सुनाई गई दिल्ली हाई कोर्ट ने निचली अदालत के उस फैसले को पलट दिया जिसमें जज जे आर आर्यन ने सज्जन कुमार को बरी किया था जबकि उसके दो साथी पुर्व विधायक महेंद्र यादव और पुर्व पार्षद बलराम खोकर को उम्र कैद और तीन अन्य को तीन साल की सजा सुनाई गई थी सिख विरोधी दंगे की कई कहानिया हैं कई लोगों ने अपनी आखों के सामने अपनों को मरता देखा जिंदा जलता देखा है भारतिय वायुसेना की गुरुप कैप्टन मनमोहन वीर सिंग तलवार इन पिड़तों में सामिल थे उन्हें वर्स 1971 में महावीर चक्र से सम्मानित किया गया था देश के लिए लड़ने वाले मनमोहन वीर सिंग के घर को 5,000 लोगों की फीर ने घेर कर आग लग लग दियो सिख विरोधी दंगे में 8,000 से 17,000 लोगों की मौत हुई थी और संपत्ति का भारी नुकसान हुआ था हाला कि सरकारी आंकडों के अनुसार 2,800 लोग दिल्ली में मारे गए थे साल 2004 में भारतिय राजनीती में सज्जन कुमार के नाम दो रिकॉर्ट दर्च हुए पहला तो देश भर में लोगसभा चुनाओ में सबसे अधिक मत पाने का रिकॉर्ट और दूसरा दिल्ली में सबसे अधिक मतों से चुनाओ जीतने का रिकॉर्ट उन्हें 8,000,000 से अधिक मत मिले थे सज्जन कुमार का राजनीती ग्राप साल 1977 से 1980 तक तीजी से बढ़ा इस जीत के जरिये कॉंग्रेस भी लंबे अर्शे तक उनका बचाव करती रही कोट ने उन्हें हत्या के लिए आपराधिक साजिस रचने का दूसी पाया है सिख दंगा पिडितों का कहना है कि कॉंग्रेसी निताओं के संडक्षन में यह दंगा हुआ लोगों को भढ़काने और उक्साने में सज्जन कुमार जगदीश टाइटलर जैसे निताओं की अहम भूमिका रही दंगे के 21 साल बाद प्रधान मंत्री मन मोहन सिंग ने संसद में माफी मांगते हुए कहा जो कुछ भी हुआ उससे मेरा सिर सर्म से जुप जाता है